असलावन को मर रिव्यू स्पीकर में खशामदीद मेरा ना अमीर है और ये है OPPO A9 2020 की अन्बॉक्सिंग और इसका फुल रिव्यू दोस्तों A9 2020 कुछ हफतों पहले ही OPPO की जानब से लाँच किया गया है और इसे लाहॉर में लाँच किया गया था और मैं उस लाँच इवेंट पे भी गया था और वहाँ मैंने एक व्लॉग बनाने की कोशिश की थी लेकिन बैड लाइटिंग, फोकस प्रॉब्लम्स और बैड आउडियो की वज़ा से वो व्लॉग फिर बन नहीं पाया आपका भाई वहाँ पे एक वुक चार्जर भी जीता था और स्टेज के भी कुछ मनाजर मैंने रिकॉर्ड किये हैं एन्यवे आते हैं A9 2020 की तरफ तो फोन के दो कलर वेरियंस मौझूद है स्पेस पर्पल और मरीन ग्रीन और फोन 8GB RAM के साथ आता है जिसकी पाकिस्तान में ओफिशल प्राइस 47,000 रुपए है लेकर अगर हम शॉपसी.pk पर जाके प्राइस चेक करें तो ये फोन आपको 45,000 रुपए को भी मिल जाएगा अब चलके बॉक्स पर लगे प्लास्टिक को उतारते है और फिर लिट को खोलते है सबसे उपर ये फोल्डर है जिसमें एक SIM Ejector टूल है कुछ यूजर मैनुल्स है और एक सिलिकोन प्रोटेक्टिव केस है और दोस्तों ये रहा OPPO A9 2020 का हैंसेट लेकर इसे देखने से पहले बॉक्स के बाकी content देख लेता है बॉक्स में एक 10W का non-fast charging capable charger है जिस पर मागे चलके बात करेंगे और साथ में एक USB Type-C केबल है और एक hands-free headset है अब चलके handset पर से wrapping उतारते हैं और फिर इसे थोड़ा करीब से देखते हैं build quality की बात करें तो Oppo A9 2020 के front पे Gorilla Glass 3 है जबके back, polycarbonate या plastic की है फोन की back पे ये S-shape वाला gradient pattern है और यकीन में ये बहुती खुबसूरत और eye-catching है हमारा आज का ये device Space Purple है जिसमें blue और purple के shades आते हैं और back की edges curved हैं जो के phone की hand feel को बहुत अच्छा बनाता है और उठाने में comfortable रखता है और साथी साथ बड़ी battery के वज़ाजे phone में थोड़ा वजन भी है दोस्तों plastic होने के बावजूद भी ये phone मुझे कहीं से भी एक cheap या tacky phone नहीं लगा और अगर overall इस price range की बात की जाए तो हमने ज्यादा तर phones में polycarbonate backs ही देखे हैं कुछ ही phones आते हैं इनमें glass back होती है लेकिन polycarbonate backs से phone थोड़ा ज्यादा durable भी रहता है और overall A9 2020 की build quality से मुझे कोई शिकायत नहीं है डिस्प्ले की बात करें तो phone में 6.5 इंचिस का IPS LCD पैनल लगा हुआ है जिसका resolution 720 x 1600 है यानिके 720p है और pixel density 270 ppi है जबके brightness 480 nits है तो सबसे पहली बात तो ये है कि इस price range में यानिके 45-47,000 रुपे की price range में हमने किसी भी phone में इतने low resolution वाला display नहीं देखा है लेकिन 720p और 1080p में मुझे personally day-to-day basis पे फर्क बहुत ही 19-20 का लगता है मैं बिल्कुल भी mind नहीं करता 720p display को in fact मैं अपने Galaxy Note 9 को अक्सर 720p resolution पे switch कर देता हूँ ताकि मेरी battery थोड़ी सी conserve हो जाए और XRocad बहुत लंबे time के लिए 720p पे ही रहने देता हूँ और इसकी बुनियादी वज़ा ये है कि 720p के resolution से आपकी battery को कम pixels चलाने पड़ते हैं और आपके processor को भी कम pixels हैंडल करने पड़ते हैं जिसकी वज़ाए से आपका phone ज्यादा smooth भी चलता है और battery पे भी कम load पड़ता है लेकिन इस price range में बेतर होता अगर इस phone के अंदर एक full HD display होता जिसमें हमारे पास option होता कि हम खुद उसको 720p resolution पे convert कर लें तो overall 720p display होना 47,000 रुपे के phone पे एक downside है तो तो अब बात कर लेते हैं performance और specifications की तो A9 2020 में Qualcomm का Snapdragon 665 processor लगा गया है जो के 11 nanometer के architecture पे based है साथ में Arduino 610 GPU है फोन में 8GB RAM है और 128GB UFS 2.1 storage है साथ में phone में full dual SIM support है यानि कि आप इस phone में 2 SIMs और 1 microSD card सब एक साथ लगा सकते हैं लेकिन ये feature इस price range में तकरीबन standard है हमने हर phone में ये feature देखा है अगर benchmark results की बात करें तो OPPO A9 2020 का Geekbench 4 में single core score 1514 आया जबके multi core score 5391 आया Snapdragon 665 processor और Arduino 610 GPU का combination किसी भी लहाँ से weak नहीं है लेकिन इस price range में हमने Snapdragon 710 और 712 भी देखा है लेकिन फिर भी Geekbench 4 की हद तक performance में बहुत बड़ा फर्ट नहीं है लेकिन अगर Antutu scores की बात करें तो यहां phone का score 134,434 आया और यह थोड़ा कम है यहां तक के Xiaomi Mi A3 से भी कम जबके Mi A3 में भी same processor और GPU का combination है जो के थोड़ी सी अजीब बात है मेरे असाब से इस price range में phone का Antutu score तकरीबन एक लाग पेंताली से एक लाग पचाजार के असपास होना चाहिए तो यकीन यह score थोड़ा सा कम है फिर पर अगर daily performance की बात की जाए तो phone काफी smoothly चला मुझे कोई ऐसा खास lag नहीं महसूस हुआ और इसकी एक बड़ी वज़ा यह है कि इस phone में 720p display लगाया गया है लेकिन कम resolution का मतलब होता है कि phone को कम pixels चलाने पड़ते हैं जिसकी वज़ासे आपको interface को navigate करने में apps खोलने में, menus खोलने में daily usage में कोई ज्यादा lag नहीं महसूस होगा gaming की बात करें तो A9 2020 में OPPO Game Boost 2.0 technology मौजूद है और हमने इस phone में PUBG और Call of Duty खेली PUBG by default low settings पर चली लेकिन मैंने इस settings को थोड़ा सा बढ़ा के भी खेला और मुझे कोई खास lag महसूस नहीं हुआ लेकिन फिर भी आप इस phone पे PUBG high settings पर नहीं कहल सकते इस price range के कुछ दूसरे phones PUBG को बहुत अराम से high setting पर चला लेते हैं Call of Duty की बात करें तो game overall काफी smooth चली बस occasionally थोड़ा बहुत lag महसूस होता था लेकिन game overall बिल्कुल playable थी अगर fingerprint sensor की बात करें तो speed मुझे बहुत तेज लगी और बहुत responsive था लेकिन back पर fingerprint sensor के depression बहुत ही shallow है जिसकी वज़ाए से बहुत असानी से महसूस नहीं होता बहुतर होता अगर थोड़ा सा deep होता लेकिन जैसे आप इस phone पर इसका silicone protective case लगाएंगे तो obviously फिर वो आपको आराम से महसूस होगा साथ में phone में Dolby Atmos के साथ dual stereo speakers लगाए गए हैं जो के इस price range में बहुत ही rare है इस phone के main competitors में किसी में भी dual stereo speakers नहीं देखें अब तक जिसकी वज़ा से ये phone content consumption के लिए बहुत बहतरीन phone हो सकता है खासकर अगर आप इस पर movies देखते हैं और gaming के लिहाज से भी ये एक खुशायंद बात है तो अगर overall performance की बात की जाए तो A9 2020 यकीन अपने competitors से थोड़ा सा पीछे रह गया है खासकर अगर हम Antutu scores की तरफ देखें और gaming performance की बात करें तो लेकिन फिर भी overall daily usage में और content consumption में ये phone आपके लिए अच्छा option हो सकता है और दोस्तों कर बैटरी साइस की बात की जाए तो 5000 billion आप आवर की बैटरी लगाए गई है लेकिन थोड़ी से हैरत की बात ये है कि phone में कोई fast charging support नहीं है और out of the box phone 2 आप की power brick के साथ आता है यानिके 10 watts के charger के साथ आता है इस चीज़ को लेके OPPO N9 2020 के उपर बहुत ज़्यादा criticism आ रहा है और उसकी बुर्यादी वज़ा ये है कि इस price range में कोई भी phone ऐसा आपको नहीं मिलेगा जिसमें fast charging support नहीं हो मुझे ये बात समझ नहीं आ रही कि 45-47,000 रुपए की price range में OPPO ने fast charging क्यों नहीं दी खासकर एक ऐसे phone में जिसको battery monster कहा जा रहा है जिसे market किया जा रहा है as a phone जिससे आप gaming करें जिस पे आप content consume करें यहां तक कि इस phone में reverse charging भी दी गई है मेरे opinion में आप reverse charging इस phone से निकाल देते और 6GB RAM भी देते लेकि साथ में fast charging देते तो वो एक बहुत अच्छा move हो जाता और fast charging ना होने की वज़ासे अगर phone को अब आप charge करते हैं तो empty से full charge में यह phone तकरीबन 3 गंटे लगाएगा अगर battery life की बात की जाए तो इस phone की battery life बिल्कुल ही stellar है 720p display और 5000 mAh जैसी बड़ी battery के साथ यह phone डेर दिन तो बहुत ही आराम से निकालेगा और अगर आपका usage light हो तो दो से धाय दिन भी निकल सकते हैं तो अब बात करते हैं cameras की और रिवायती तोर पे OPPO mid-range phones में camera king माना जाता है A9 में back पे 48MP का एक main CMOS sensor है F1.8 aperture वाला साथ में 8MP का एक ultra wide sensor है और साथ में 2MP के 2 sensors हैं जो के portrait features देते हैं और अगर selfie cameras की बात की जाए तो A9 में आगे की दरब 16MP का selfie shooter है image samples में नज़र दोड़ाएं तो images बहुत detailed थी और color reproduction काफी accurate थी सबसे ज़्यादा impressed मुझे इस camera की dynamic range ने किया है जो के मेरी नज़र में Samsung Note 9 जैसे high end phones के साथ भी comparable है इस phone की images काफी saturated होती है लेकिन कुछ-कुछ images में मुझे sharpening थोड़ी aggressive लगी इस phone का macro images का option मुझे काफी interesting लगा लेकिन macro images काफी low resolution और soft थी और अगर selfie camera की बात करें तो यकीना 720p display एक downside है लेकिन कम resolution का मतलब होता है कि phone को कम pixels चलाने पड़ते हैं जिसके वज़ा से phone battery भी कम consume करता है और processing power भी कम consume होती है जिसकी वज़ा से overall performance में थोड़ी सी बहतरी आती है इस phone की सबसे बड़ी weakness यह है कि इस phone में कोई fast charging support नहीं दिया गया है और मेरे हिसाब से market में इस phone को यह चीज़ बहुत hurt करेगी क्योंकि इस वक्त इस price range में competition बहुत ही tough है Realme 5 Pro, Vivo S1 और Redmi Note 8 Pro जैसे devices के सामने इस phone के पास एक tough competition है आपके Oppo A9 2020 के बारे में क्या खयाल आते हैं इस वीडियो में इतना ही उमीद आपको वीडियो पसंद आयोगी हमेशा की तरह लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलेगा इंशाला आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में अला हाफिस